नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में आसमान से गिर रहा है आग, 35 साल की ये रिकॉर्ड तोड़ गर्मी पड़ रही है। राजधानी patna समेत Bihar के कई जिलों में जो है गर्मी से लोगों का हाल बेहाल हो गया है। आपको बताते चलें कि मौसम विभाग की तरफ से जानकारी मिली है कि आने वाले दिनों में गर्मी का जो प्रचंड दिख रहा है वो ऐसा ही दिखने वाला है। जहां एक तरफ लोग भीषण गर्मी से परेशान हैं, उनकी आम जीवन जो है वो अस्त व्यस्त नजर आ रही है। क्या कुछ मौसम को लेकर जानकारी मिला है मौसम विभाग की तरफ से, चलिए हम आपको इस वीडियो में विस्तार से बताते हैं। Bihar में इस साल गर्मी के कई रिकॉर्ड तोड़े और बनाए हैं। रविवार को आसमान से आग बरसी और घर से बाहर निकलने के लोगों को लू के गर्म थपेड़ों का सामना करना पड़ा, तो घरों की दरों और दीवार तक दहक गई है। पानी की टंकी में रखा पानी उबल गया है। भारतीय मौसम विभाग के उपलब्ध आंकड़ों की बात करें तो रविवार को भागलपुर जिले का अधिकतम तापमान 43 डिग्री सेल्सियस के पार बताया जा रहा है। बीते 35 साल में कभी भी दिन का पारा 35 डिग्री सेल्सियस के बैरियर को छुआ नहीं था, पार करने के बाद तो दूर की है। रविवार के दिन सूरज की तपशी दो रातों में गर्मी संग उमस ने लोगों के देह पर पानी निचोड़ दिया है। भारतीय मौसम विभाग के अनुमानों की माने तो अभी 7 जून तक जिले में लू चलेगी। इस दौरान घर से बाहर निकलने से पहले सर पर गमछा या फिर छाता लेकर निकले, तरल पदार्थ खूब ले, पानी खूब पिए, खाने में तरबूज, खीरा, ककड़ी, बेल का इस्तेमाल करें। शरीर में पानी की कमी न हो सके इसके लिए थोड़ा थोड़ा पानी पिया करें। बीते 24 घंटे में मौसम की बात करें तो इस दौरान दिन का पारा 0.8 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हुई है। वहीं रात के तापमान में 1.7 डिग्री सेल्सियस की गिरावट आई है। रविवार को अधिकतम तापमान 43.2 डिग्री सेल्सियस रहा, जो कि सामान्य तापमान से 5 डिग्री सेल्सियस अधिक रहा। वहीं न्यूनतम तापमान 26.8 डिग्री सेल्सियस रहा, जो कि सामान्य तापमान से 1 डिग्री सेल्सियस नीचे रहा। रविवार की सुबह साढ़े आठ बजे इक्यानवे प्रतिशत रही आर्द्रता शाम साढ़े चार बजे तक कम होकर चौंतीस प्रतिशत पर आ गई, जबकि दिन भर आठ दशमलव चार किलोमीटर प्रति घंटे की औसत से रफ्तार से पछुआ हवा चली है। वहीं आपको बताते चले कि पूर्णिया, अररिया, भागलपुर, सुपौल, कटिहार जिले में भीषण लू पड़ने की आशंका बताई जा रही है। तो जहां एक तरफ मौसम विभाग की तरफ से अगले 7 जून तक लोगों से सावधान और सतर्क रहने को कहा गया है, क्योंकि 7 जून तक भारी लू चलने की जो है वो संभावना बताई जा रही है। वहीं मौसम विभाग की तरफ से ये भी जानकारी मिली है कि आने वाले दिनों में गर्मी का जो प्रचंड है वो एक बार और देखने को मिलेगा। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अनेक अपडेट्स के लिए देखते रहे News4Nation.